दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ऐसे दो तरीकों के बारे में बताने वाला हूँ जिसका इस्तेमाल करके आप किसी भी औरत या किसी भी लड़की को बड़ी आसानी से पटा सकते हो। हाँ दोस्तों, अगर आपको कोई लड़की या कोई औरत पसंद आता है तो आप बड़ी आसानी से इन दो तरीकों की मदद से उन्हें पटा सकते हो और उनको अपने हमसफ़र बना सकते हो। तो चलिए जानते हैं कि वह तरीका कौन सा है। सबसे पहला जो तरीका है वो है खुद को सबसे अलग रखना। दोस्तों, अगर एक औरत चाहे तो किसी भी मर्द को बड़ी आसानी से पटा सकती है और उस मर्द के साथ अपना जीवन बिता सकती है, लेकिन ऐसा एक मर्द आसानी से नहीं कर सकता। यानी कि कोई भी पुरुष किसी भी लड़की को या औरत को आसानी से नहीं पटा सकता। इसका कारण क्या है? दोस्तों, औरत के पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, जिस वजह से औरतें किसी भी मर्द को आसानी से पटा सकती हैं। अब आपको करना क्या है? दोस्तों, आपको कुछ अलग करना है जिससे कि आप भीड़ से अलग दिखो। आपको कुछ ऐसा करना है जिससे औरतों को या लड़की को लगे कि आप एक स्पेशल मर्द हो। देखो दोस्तों, एक लड़की के पास लड़कों की कोई कमी नहीं होती, कोई ना कोई लड़का लड़की के पीछे पड़ा ही होता है और लड़की भी उसी लड़के को पसंद करती है जिसमें कुछ अलग बात होती है, जैसे कि उसके चलने का स्टाइल, हेयर स्टाइल या फिर बातचीत करने का तरीका जो सबसे अलग हो। इसलिए आपको भी अपने अंदर ऐसी स्पेशल टैलेंट या स्टाइल लाना होगा जिससे कि आप भीड़ से अलग लगो। दोस्तों, जिस दिन आपके अंदर का स्पेशल टैलेंट लड़की को नज़र आ गया, उस दिन खुद लड़की आपको प्रपोज करेगी। दोस्तों, जो दूसरा तरीका है, ये तरीका सदियों से चला आ रहा है। इस तरीके का इस्तेमाल करके लड़कियां और औरतें अपना काम निकालने और मर्दों को उल्लू बनाने का बनाने में करती है। दोस्तों, इसमें होता क्या है, आपने कभी-कभी गौर किया होगा कि कोई औरत या लड़की आपको एक दो बार हफ्तों तक जमकर लाइन देती है, यानी कि आपको देखकर हंसती है, आपकी तारीफ़ें करती है, आपसे खुद होकर बातें करती है, आपको खुद कॉल या मैसेज करती है, आपके साथ बातें करने के लिए मौका ढूंढती रहती है। यानी कि आपको ऐसा लगता है कि ये औरत या लड़की आपके ऊपर पूरी तरह से फिदा है और आप ये सोचते हो कि मुझको बहुत ज़्यादा पसंद करती है, और फिर अचानक वो लड़की या औरत आपको इग्नोर करना शुरू कर देती है। यानी कि आपको जो अब तक लाइन दे रही थी वो आपको देखती भी नहीं और आप उस लड़की या उस औरत के बारे में दिन रात सोचने लगते हो और ऑटोमेटिकली आप उसके प्यार में पड़ जाते हो। बस यही तरीका आपको उस लड़की या औरत के ऊपर इस्तेमाल करना है, जिससे कि आप बहुत, जिसे आप बहुत पसंद करते हो या आप जिससे प्यार करते हो। इससे क्या होगा, वो औरत और लड़की आपके बारे में सोचना शुरू कर देगी और ऑटोमेटिकली आपके प्यार में पड़ जाएगी। यानी कि आपको हफ्ते दो हफ्ते तक लड़की से बहुत ज़्यादा बातें करना है, उसकी तारीफ़ें करना है और अचानक आपको उससे बातें करना बंद कर देना है। इससे लड़की या वो औरत जो ये सोचेगी कि इसे क्या हो गया, ये तो मुझसे अच्छे से बात करता था, अब अचानक क्या हो गया, क्या मेरे में कुछ कमी है या मुझसे कुछ गलती हो गई है। और वो औरत आपके बारे में दिन रात सोचने पर मजबूर हो जाएगी और मन ही मन में वो आपको पसंद करने लगेगी। लेकिन दोस्तों, इस तरीके में थोड़ा सा रिस्क है। हो सकता है कि आप जिस लड़की को या औरत को पसंद करते हो उस पर इस तरीके का इस्तेमाल करने पर वो हमेशा के लिए आपसे दूर हो जाए। इसलिए थोड़ा सा सोच समझ कर इस ट्रिक का इस्तेमाल कीजिएगा।